हेलो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद तंजीम। दोस्तों, अगर आप अपना खुद का आधार केंद्र या फिर आधार सेंटर खोलना चाहते हो या फिर आपके पास already CSC common services centre जैसी कोई सेंटर है आपके पास जो सर्विसेज आप चलाते हो, उसमें आधार को भी आप जोड़ना चाहते हो, जिसमें आधार के काम, आधार को क्रिएट करना, मॉडिफाई करना, ये सारे काम हो, या फिर आप लोग किसी गवर्नमेंट एडेड एजेंसी जो होती है वहाँ पे जुड़ के आधार का काम करना चाहते हो या बैंक से जुड़ के काम करना चाहते हो आधार का, तो आपके पास NSIT के थ्रू जो मिलता है सर्टिफिकेट सुपरवाइज़र का, वो आपके पास होना चाहिए। ये सर्टिफिकेट आप बगल में यहाँ पे देख रहे हो। इसको पाने के लिए दोस्तों आपको एक एग्ज़ाम देना होता है। उसकी सारी डिटेल मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। उसके अलावा दोस्तों इसको कैसे पाएंगे, इसमें रजिस्ट्रेशन करना होता है, इसमें आप लोग को एनरोल करना होता है, एजेंसी कोड, वो एजेंसी कोड वगैरह मैं आप लोग को बताऊँगा। इसके अलावा मैं आप लोग को बताऊंगा कि टेस्ट सेंटर कैसे दें, आप अपने शहर में कैसे टेस्ट सेंटर को चुन सकते हो और स्लॉट की बुकिंग कैसे कर सकते हो, किस डेट पे हमको जाके वहाँ पे टेस्ट को देना है, वो मैं आप लोग को बताऊंगा। और उसके अलावा दोस्तों आप लोग को कैसे पढ़ना है ताकि ये एग्ज़ाम को क्लियर कर सको, वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को यहाँ पे बताऊंगा। तो दोस्तों आपसे एक ही यहाँ पे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक बिना स्किप किए देखना, क्योंकि इसमें मैं A to Z सारी जानकारी आप लोग को यहाँ पे दूंगा, जो आप लोग के लिए काफ़ी सारा हेल्पफुल रहेगा, आप लोग के लिए काफ़ी मददगार रहेगा। तो अपने दोस्तों को भी ये चीज़ ज़रूर शेयर कर देना। नीचे आप लोग को लाइक बटन दिख रहा होगा, उसको एक लाइक ज़रूर मार देना। और अगर आप लोग पहली बार आ रहे हो चैनल में तो मेक श्योर नीचे जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन है उसको ज़रूर दबा देना, बगल में नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन कर देना, क्योंकि ऐसी डेली जॉब अपडेट्स और आपके लिए यूजफुल कंटेंट मैं आप लोग के लाते रहता हूँ। दोस्तों बिना किसी देरी के आइए जानते हैं सब कुछ A to Z. दोस्तों सबसे पहले आप लोग को UIDAI वाली वेबसाइट पे चले जाना है और इस वेबसाइट पे आप लोग को सबसे पहले दिखेगा लॉगिन पेज। लॉगिन पेज में दोस्तों यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे मांग रहा है, लेकिन क्योंकि आप पहली बार यहाँ पे आ रहे हो, आपका यूज़र यहाँ पे क्रिएट नहीं है, तो आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू यूज़र जो है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने साइन अप फॉर्म खुलता है, जिसमें आप लोग को दो चीज़ें मांगी जाती है, एक अपलोड XML file है और एक है शेयर कोड। ये दोनों चीज़ों में काफ़ी सारा कंफ्यूजन होता है दोस्तों। कई सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे यूट्यूब में, लेकिन क्लियर कहीं नहीं हो पाता है कि ये एक्चुअल में है क्या। तो इसको बड़े ध्यान से सुन लो कि एक्चुअल में इसको हम करेंगे कैसे, ठीक है, XML file को और शेयर कोड को। तो देखिए XML file और शेयर कोड को करने के लिए हम जो है इसके पहले एक चीज़ देख लेते हैं कि इसको हासिल कैसे करेंगे, इसको कैसे पाएंगे। तो आपको चले जाना है दोस्तों my Aadhaar dot U I D A I government की वेबसाइट पे। इसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगा। यहाँ पे आप लोग को लॉगिन करना है। ये जो लॉगिन है इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आधार का नंबर डालना है, यहाँ पे एक कैप्चा देगा उसको डालना है और OTP आपके मोबाइल पे चला जाएगा। तो याद रहे आपको अपना मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है आधार से उस नम, उस नंबर को याद रखना है, ठीक है, क्योंकि उसी पे आपके पास OTP जाएगा और वो मोबाइल, मोबाइल भी आपके पास रहना चाहिए। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले आधार डाल देना है, आधार का नंबर जो होता है। उसके बाद जो ये कैप्चा यहाँ पे दे रहा है उसको सेम यहाँ पे एंटर अबव कैप्चा पे यहाँ पे फिल कर देना है। अब यहाँ पे OTP जो आ रहा है दोस्तों, आपके पास जो सेंड OTP है उस पर क्लिक करोगे तो आपके पास OTP आ जाएगा। यहाँ पे OTP generation successful लिख के आ जाएगा और आप अपना मोबाइल चेक करके यहाँ पे OTP डाल दोगे। इसको डालने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे लॉगिन कर देना है।
आपके सामने यहाँ पे कई सारी सर्विसेज दिख रहे हैं जो अलग अलग यहाँ पे आप देख रहे हो कार्ड के फॉर्म में। आपको यहाँ बगल में जो दाएं साइड में आपको दिख रहा है ऑफलाइन ई के वाई सी, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका ई के वाई सी ऑफलाइन यहाँ पे हो जाता है। इसको क्लिक करने के बाद आपसे डायरेक्टली यहाँ पे पूछा जाता है कि आप एक शेयर कोड यहाँ पे चार डिजिट का यहाँ पे आप बना सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आप चार डिजिट जो है कोई भी नंबर आप डाल सकते हो, लेकिन उस नंबर को आपको याद रखना है। चार डिजिट आप यहाँ पे डाल के आपको यहाँ पे नीचे क्लिक करना है डाउनलोड पे। अब दोस्तों ये डाउनलोड जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक आधार का जिप यहाँ पे फाइल आपको बन के डाउनलोड हो जाता है। आप अपने मोबाइल पे भी कर सकते हो या फिर आप अपने लैपटॉप पे भी कर सकते हो। ये जिप में वही फाइल रहती है दोस्तों जिसको आपको एक्सएमएल एक होता है उसको ही अपलोड करना होता है, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। अभी देखिए यहाँ कॉन्ग्रेचुलेशंस लिख के आ गया है और your zip file has been successfully downloaded. अब आपको यहाँ पे करना है गो टू डैशबोर्ड, जो पहला वाला जो यहाँ पे मैंने लिंक दिया था उस पर फिर से चले जाना है, जहाँ पे अपलोड एक्सएमएल फाइल था उस पर आपको यहाँ पे चूज़ फाइल करना है। चूज़ फाइल करने के बाद दोस्तों जो डाउनलोडेड जिप फाइल है अभी जो आपने डाउनलोड किया है उसको वहाँ पे चूज़ करके यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर लेना है। अपलोड सक्सेसफुल हो जाएगा आपका, उसको ओके कर देना है। इसी तरीके से जो आपने अभी शेयर कोड आपने सेट किया था उसी चार डिजिट का शेयर कोड यहीं पे आपको डालना है। उसके बाद एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करोगे तो डेटा एक्सट्रैक्टेड सक्सेसफुली आ जाएगा, उसको ओके कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिकली आपका मोबाइल नंबर मांगेगा जो कि आधार से रजिस्टर्ड है, उस पर आप लोग को अपना मोबाइल नंबर डालना है और वैलिडेट करना है। वैलिडेट करने के बाद आपका मैसेज आएगा कि मोबाइल नंबर वैलिडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है, उसको ओके कर देना है। अब उसके बाद मोबाइल ओटीपी एक बार फिर से आपको यहाँ पे जनरेट करने को बोलता है, तो आपको सेंड मोबाइल ओटीपी करना है। तो ये आपका आपके मोबाइल पे ओटीपी जो है आ जाएगा। उस ओटीपी को आपको दोस्तों यहाँ पे डालना है। अगर नहीं आता तो आपको लगभग तीन मिनट तक वेट करना है, उसके बाद दोबारा आप ओटीपी जनरेट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे मोबाइल ओटीपी डाल के आपको वेरीफाई ओटीपी करना है और नीचे डिक्लेरेशन वाला जो चेक बॉक्स है उसको चेक कर देना है। चेक करने के बाद दोस्तों ईमेल आईडी आपको वहाँ पे डालनी है। ईमेल आईडी आप लोग अपनी डाल के यहाँ पे शो एक्सएमएल कंटेंट यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप शो एक्सएमएल कंटेंट करोगे दोस्तों आपके सामने आपका name, date of birth, gender, आपकी फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगी। आप उसको कंफर्म कर लेना, ये ये दिखाने के लिए कि ये आपका फ़ोटो वगैरह ये इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो आप इसको कंफर्म कर दो। करने के बाद आपके बाद दोस्तों आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है आपका यहाँ पे पता चल जाएगा। आपको इसको कॉपी करके नोट करके कहीं जो है रख लेना है, ठीक है। अब दोस्तों आप यहाँ नीचे जो देख रहे हो click please click here to login, इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। इसको क्लिक करने के बाद अगेन आपके पास जो मेन लॉगिन पेज है वो ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको अब क्योंकि आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल गया है, वही यूज़र आईडी और पासवर्ड को आपको यहाँ पे डालना है और साइन इन कर देना है। अब क्योंकि ये पासवर्ड दोस्तों आपको खुद ये गवर्नमेंट की वेबसाइट ने दिया है तो ये पासवर्ड आपको चेंज करना होगा। तो यहाँ पे वही बोल रहा है कि पुराना पासवर्ड जो आपको मिला है वो यहाँ पे डालिए और अपना एक नया पासवर्ड सेट करिए जो आप याद कर रख सकें, ठीक है। तो एक ऐसा पासवर्ड आप यहाँ पे रख सकते हैं। उसके अलावा कंफर्म न्यू पासवर्ड करने के बाद नीचे जो सीक्रेट क्वेश्चन है उसको आपको यहाँ पे सेट करना है। तो इसमें से कोई भी सीक्रेट क्वेश्चन आप सेट कर सकते हो, जैसे कि आप किस सिटी में बर्न किए हो, मतलब किस सिटी में जन्म लिया है आपने, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, फेवरेट कलर है क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन हैं, ताकि ये आपको बाद में अगर पासवर्ड भूल जाते हो तो ये क्वेश्चन आपसे पूछेंगे और आप आंसर दे दोगे तो आपको पासवर्ड मिल जाएगा या फिर रीसेट कराया जाएगा पासवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल फेवरेट कलर हमने यहाँ पे सेट कर दिया है। चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और आपका पासवर्ड यहाँ पे सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा, ये लिख के आ जाएगा। आपको क्लोज कर देना है। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन फॉर्म दिए हैं दोस्तों, इसको डिटेल में आप पढ़ लेना। अगर आप चाहते हो कि इस पे एक सेपरेट वीडियो मैं बना दूँ, ये सारा जो इंस्ट्रक्शन फॉर्म है क्या क्या चीज़ है, या फिर इसमें कोई पॉइंट आपको समझ नहीं आ रहा, तो मुझे नीचे तुरंत यहाँ पे पॉज करके वीडियो को कमेंट कर दो नीचे, मैं एक सेपरेट वीडियो आप लोग के लिए बना दूंगा। अब दोस्तों नीचे अगर इस पर स्क्रॉल करोगे तो आप देखो कि सबसे लास्ट में एक चेकबॉक्स है, उसको आप लोगों को क्लिक करना है और लास्ट में जो कंटिन्यू है राइट साइड में उसको आप लोगों को कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपके सामने आपकी फ़ोटो के साथ बाकी और भी डिटेल आ जाएगी। अब इसमें आप लोग का एकेडमिक जो बेसिक डिटेल होता है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। अब एजुकेशन डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करना है। तो जैसा मैंने पहले, अगर आप लोगों ने मेरी पहली वीडियो देखी होगी इस आधार वाले पे, अगर नहीं देखी है तो आपने आपको यहाँ पे क्लिक करके देख लेना है। वहाँ पे मैंने आपको पूरा सारा चीज़ बताया है कि ये किस लिए होता है, ये वैकेंसी कब आती है और इसमें क्या-क्या मांगा जाता है, कैसे पढ़ना है, वो सारी चीज़ें बताई गई हैं और क्या बेसिक रिक्वायरमेंट होता है। तो वहाँ पे मैंने बताया था कि 12th पास मिनिमम होता है। अगर आप टेंथ पास हो और अगर आप आशा या फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हो तो आपके लिए टेंथ पास ही मिनिमम एलिजिबिलिटी, बाकी लोग के लिए मिनिमम 12th पास है, ठीक है। तो आप यहाँ एजुकेशन डिटेल पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप जो है सेलेक्ट कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए लेवल ऑफ एग्ज़ाम यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो लेवल ऑफ एग्ज़ाम आपको यहाँ पे चूज़ करना है, operator child enrolment light client या फिर E C M P operator cum supervisor. अब इसमें दो चीज़ है दोस्तों यहाँ पे समझने के लिए। यहाँ पे ऑपरेटर चाइल्ड एनरोलमेंट का जो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन दे रहा है, इसमें आप सिर्फ जो छोटे बच्चों के लिए उसके लिए ही आप आधार को बना सकते हो या फिर इसमें मॉडिफाई कर सकते हो। लेकिन जो दूसरा वाला है E C M P operator cum supervisor, इसमें आप सभी लोग के लिए आप ऑपरेटर बनोगे और इसमें आधार आप किसी का भी बना सकते हो या फिर मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो हम E C M P operator को चूज़ कर लेंगे। अब देखिए एग्ज़ाम का लैंग्वेज आप जहाँ भी रहते हो उसके हिसाब से वो लैंग्वेज आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे हिंदी चूज़ कर लिया। उसके बाद देखिए एनरोलमेंट एजेंसी कोड सबसे जो है इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आया हुआ है और काफ़ी सारे लोगों को यहीं पे कन्फ्यूजन होता है, तो इसको बड़ी बारीकी से देख लेना। यहाँ पे देखिए सबसे पहले समझते हैं कि एनरोलमेंट एजेंसी कोड क्या है। अब देखिए आप जब जहाँ पे आपको NSEIT का सर्टिफिकेट मिल जाता है, आपको कहीं पे काम करना होगा आधार का, ठीक है। तो अब वो कई सारे एजेंसी कोड देते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि जन सेवा केंद्र है, आधार जन आधार के सेवा केंद्र है, वहाँ पे लोग आधार बनवाते हैं या फिर मॉडिफाई करवाते हैं, वो जो है गवर्नमेंट के थ्रू वो केंद्र होता है। एक तो वो चीज़ हो गई। दूसरी है कि आप देखे होंगे कि कई सारे बैंक के बाहर या फिर बैंक में ही जो है अलग से कुछ लोग बैठे रहते हैं गवर्नमेंट के जो ऑथोराइज्ड हैं, वो लोग जो है आधार का काम संभालते हैं। वैसा भी आप काम कर सकते हो, तो वो एजेंसी कोड बैंक के थ्रू हो गई, ठीक है। इसी तरीके से हर शहर में, हर ज़िले में अलग अलग तरीके के एजेंसी कोड होते हैं, वही चीज़ यहाँ पे है। आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे सेलेक्ट करने पे आप देख रहे हो कि कई सारे यहाँ पे दिए हुए हैं अलग अलग शहर के। आपको यहाँ पे गवर्नमेंट का भी सेवा केंद्र मिल जाएगा, उसके अलावा आपको बैंक भी मिल जाएंगे जो आपके शहर में है। तो आपको पहले पता कर लेना है कि आपके शहर में कौन से बैंक जो है ये प्रोवाइड कर रहा है आधार का काम। आप पता कर सकते हो वहाँ पे बैंक में जाके, या फिर अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे आप जो है जाके गवर्नमेंट का जो कोड होता है, एजेंसी कोड, ये C S C E government है, ये भी आप लोग यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। बट इससे पहले आपको यहाँ पे पता कर लेना है कि यहाँ से जो है काम हो सकता है कि नहीं। तो अगर आपके नज़दीकी बैंक में कोई है या फिर आप बैंक जाके पता कर सकते हो, तो आप पहले जाके पता कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया 221 code C S C E government, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और है जो नोट करने की यहाँ पे दिया गया है कि आपको यहाँ पे छः अटेम्प्ट्स ही यहाँ पे मिलते हैं चेंज करने का। सपोज़ आपने पहले चूज़ कर लिया आ, कोई बैंक का यहाँ पे कोड, लेकिन वो बैंक आपने पता किया कि वहाँ पे आधार का काम प्रोवाइड नहीं करते, तो आप जो है पाँच बार और वहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो इसलिए पहले सही से चेक कर लेना, फिर उसके बाद वो कोड वहाँ पे डाल लेना, ठीक है। अब यहाँ पे हम नीचे आते हैं। अब यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल चूज़ करना है, तो आप यहाँ पे अपना नाम, डेट और बर्थ, ये सारा चीज़ें आप देख लोगे। टेस्ट डेट यहाँ पे दे रहा है। अब क्योंकि ये जो है आपको एक एग्ज़ाम यहाँ पे देना होता है और एग्ज़ाम बहुत ही आसान होता है क्योंकि इससे पहले मटेरियल भी प्रोवाइड कर दिया जाता है। अब ये टेस्ट स्टेट कहाँ पे रहेगा, जो जिस स्टेट में आप रहते हो उस स्टेट को आपको सेलेक्ट कर लेना है, उत्तर प्रदेश जैसे है। उसके बाद आपको टेस्ट सिटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको टेस्ट सेंटर नेम, उस सिटी के अंदर जिस शहर में आप रहते हो, जहाँ पे जिस ज़िले में रहते हो, उसमें आपका टेस्ट सेंटर वहाँ पे दिखाएगा, उस सेंटर को आपको चूज़ कर लेना है। अभी देखिए एक चीज़ एक चीज़ ध्यान देने की कि यहाँ पे आपको डेट नहीं बता रहा है कि किस डेट पे जाके देना है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, और वहाँ पे कौन सा स्लॉट अवेलेबल है वो भी दिखाएगा, ठीक है। अभी के लिए फ़िलहाल सिर्फ टेस्ट सेंटर नेम यहाँ पे आपको चूज़ करना है और सेव एंड कंटिन्यू क्लिक कर देना है। अब आगे जब बढ़ोगे तो देखिए दो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करने होते हैं, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको बड़ी अच्छी तरीके से समझ लो। एक आपका एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है और एक है Authorisation letter. एजुकेशनल डॉक्यूमेंट इसमें बोला है कि जो साइज़ है मिनिमम वन एम बी होनी चाहिए, मैक्सिमम जो है वन एम बी और मिनिमम फिफ्टी के बी की होनी चाहिए। पी डी एफ या फिर जे पी जी फाइल्स में हो सकती है। अब इसके इसमें आपको मार्कशीट अपलोड करना है या फिर आपको सर्टिफिकेट, तो आप मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करोगे, जैसे कि ट्वेल्थ ट्वेल्थ का मार्कशीट है तो आप ट्वेल्थ की मार्कशीट ही यहाँ पे अपलोड करोगे, या फिर आपने ग्रेजुएशन किया तो ग्रेजुएशन की, ठीक है। मार्कशीट अपलोड करने के बाद जो सेकेंड वाली चीज़ है Authorisation letter.
ये Authorisation letter दोस्तों ये आप उस एजेंसी कोड के थ्रू पाओगे जहाँ पे आपने ये दिया हुआ है, जिसका कोड आपने दिया हुआ है और जहाँ से आप काम करोगे इसके बाद, ठीक है। तो आप अगर जिस सपोज़ आप बैंक में जाते हो पता करने, वो कहते हैं कि हाँ वहाँ पे आधार कार्ड बन बनाने का काम रहेगा, होता है, या फिर आप सीएससी गवर्नमेंट वाली उस पे केंद्र पे जाते हो वहाँ पे पता करते हो, तो वहाँ से आपको ईजिली Authorisation letter मिल जाता है। Authorisation letter दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पे इस तरीके का रहेगा। आपको मैं ये नीचे दे भी दूंगा, अगर आप उसको चाहोगे तो उसको क्लिक करके डाउनलोड भी कर लेना, इस तरीके का रहता है। लेकिन इसमें आपको ये जो सारी चीज़ें इसको फिल कर देना है। नीचे आपको आपको दिख रहा होगा दो ब्लैंक स्पेस, ठीक है, ब्लैंक सेक्शन। एक में आपको वहाँ पे सिग्नेचर चाहिए रहेगा, जहाँ पे आप एनरोलमेंट एजेंसी का, जहाँ पे जहाँ से आपको ये Authorisation letter मिलता है या फिर जहाँ पे आपको काम करना है, ठीक है। सपोज़ वो जो मैंने आपको बताया, अगर आप बैंक में जा रहे हो तो वहाँ पे आपको उसमें रजिस्ट्रार वहाँ पे होंगे या फिर एनरोलमेंट जो भी वहाँ पे अधिकारी होंगे वो आपको यहाँ पे साइन करके दे देंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये चीज़ करवाना है, आपको साइन करवाना है। दूसरा यहाँ पे फ़ोटो ऑफ कैंडिडेट, आपको अपनी यहाँ पे कैंडिडेट लगानी है और यहाँ पे आपको क्रॉस स्टैम्प लगाना है और क्रॉस साइंड भी होना चाहिए, ठीक है। तो स्टैम्प जो है आपको वहीं से मिल जाएगा, स्टैम्प वहाँ से लग जाएगा और आपको क्रॉस साइन वहाँ पे कर लेना है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे करने के बाद आप इसमें अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अपलोड कर लोगे, सबसे पहले हम यहाँ पे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कर लेते हैं और I confirm पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद नीचे जो Authorisation letter है उसको भी हम चूज़ करके कंटिन्यू कर लेंगे। अब लास्ट में आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आप यहाँ देख रहे हो कि जो नेक्स्ट वाला स्टेप है दोस्तों, यहाँ पे आपको सारी डिटेल दिखा दे रहा है, ठीक है। आपका एजुकेशनल डिटेल, आपका एग्जाम, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे दिख जाएंगी। तो एक तरह से आपका ये कंप्लीट हो गया है। बस लास्ट में आप एक चीज़ और देखना, अगर कोई चीज़ आपको यहाँ पे चेंज करनी हो तो आप नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है एडिट का, उसको क्लिक करके आप एडिट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब नीचे आपको एक काम और करना है, जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट आप अभी आपने यहाँ पे अपलोड किया है उसको वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे एक चेक बॉक्स आ जाएगा, उसको आपको I confirm करना है और सेव करना है। ये आपका ग्रीन कलर में वेरीफाइड हो जाएगा। दूसरा इसी तरीके से Authorisation letter को भी आपको करना है वेरीफाई। याद रहे वेरिफिकेशन जो Authorisation letter है उस पर आपको सारा पहले स्टैम्प वगैरह लगा के वहाँ से तब ये इसको आपको अपलोड करना है और वेरीफाई करना है, तभी ये ग्रीन होगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड टू सबमिट फॉर्म करना है और ये आपका सबमिट हो जाएगा। आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, नीचे जो लास्ट में है डिक्लेरेशन, उस पर आपको जाना है, वहाँ पे डिक्लेरेशन पे चेक बॉक्स लगाना है और सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म करना है। ये अब फाइनली सबमिट हो चुका है। अब आपको पेमेंट पे जाना है, ठीक है। अब क्योंकि ये एक तरह का काम है, इसमें शुरुआत में आपको जो है फॉर्म फिल करने का यहाँ पे आपको पैसा थोड़ा लगता है, तो इसके लिए पेमेंट आपको यहाँ पे करना है। तो पेमेंट पे हम यहाँ पे बगल में क्लिक करेंगे।
और ऑनलाइन पेमेंट मोड पे आप कर सकते हो, तो ऑनलाइन पेमेंट मोड पे चेक रहेगा, इसको प्रोसीड टू पे करेंगे, ओके कर देंगे। आपको यहाँ पे तीनों ऑप्शन दे रहे हैं दोस्तों पेमेंट करने का, डेबिट कार्ड से कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से, या फिर इंटरनेट बैंकिंग, या फिर यूपीआई से, फ़ोन पे, गूगल पे या किसी से भी आप यहाँ पे कर सकते हो। चार सौ सत्तर रुपये लगभग यहाँ पे आपके लगेंगे, आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। इसको पे करने के बाद आप पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट हिस्ट्री दिख जाएगी कि कब हमने जो है पेमेंट किया था। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो सेंटर डिटेल है, कैसे आपको पता चलेगा कि मेरा सेंटर कौन सा है, किस दिन है और कहाँ पे जाना है, कौन सा स्लॉट अवेलेबल है। तो ये जो सेंटर डिटेल बगल में दिख रहा है उस पर क्लिक करना है आपको, तो आपको यहाँ पे स्टेट और सिटी दिख जाएगी। स्टेट और सिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको टेस्ट सेंटर भी यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दिख रहे हो click here to view slot availability, उस पर क्लिक करोगे तो आपको टेस्ट सेंटर और टेस्ट डेट भी दिखाएगा, वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है, ठीक है। चूज़ करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे देख पा रहे हो कि कौन सा टाइम स्लॉट अवेलेबल है और आप उसको सबमिट कर दोगे। तो आप सबमिट करने के बाद आपको वहाँ पे वो डेट वगैरह फाइनल हो जाएगा कि उस डेट में जाके आपको एग्जाम देना है। तो पहले आप पढ़ लेना, उसके बाद अब मेन चीज़ आती है कि पढ़ें कैसे। तो मटेरियल पहले ही मिल चुका है, मैंने आपको पहले बताया था, पहली वाली वीडियो में आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको पूरा पीडीएफ में मटेरियल मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप मॉक एग्जाम देना चाहते हो तो आप यहाँ पे जो ऑप्शन दे रहा है मॉक एग्जाम उस पर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको चैप्टर नेम्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। मैक्सिमम नंबर भी यहाँ पे लिखा हुआ है। आपको लास्ट में जाना है, स्टार्ट मॉक टेस्ट यहाँ पे क्लिक करना है और आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। मॉक टेस्ट स्टार्ट करके आप उसमें अंदाज़ा लगा सकते हो किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं और सारे क्वेश्चन दोस्तों वो पीडीएफ से ही आते हैं जो ऑलरेडी वहाँ पे अपलोडेड होते हैं UIDAI के गवर्नमेंट की वेबसाइट पे। या आप अपने या मेरे आप जो है पहली वाली वीडियो पे आप देखोगे तो उसमें मैंने पूरी अच्छी तरीके से बताया है कैसे उसमें पढ़ना है। तो दोस्तों उसको करने के बाद जब आप टेस्ट सेंटर में जाके उसको अचीव कर लेते हो, उसमें पास हो जाते हो, आपको तुरंत मार्क्स भी आ जाते हैं, आपको सर्टिफिकेट ये वाली मिल जाती है, ठीक है। NSEIT की ये सर्टिफिकेट आपके पास मिल जाएगी और इसको इसको लेके आप दोस्तों आप किसी भी जो आपके पास एजेंसी कोड है वहाँ पे जाओगे तो ईजिली आपको जो है काम मिल जाएगा और आप काम स्टार्ट कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि जिसको भी ये ज़रूरत है और आप चाहते हो कि आधार का काम करना तो आप इसको ज़रूर देख लेना ये वीडियो और अपने दोस्तों को भी ये शेयर कर देना। और मेरी जो पहली वाली वीडियो है दोस्तों उसमें आप लोग को ये पता चल जाएगा कि ये वैकेंसी किसके लिए है और ये इसमें क्या-क्या मांगा जाता है, कैसे पढ़ना है, वो सारी चीज़ें। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लेना। दोस्तों नीचे मुझे कमेंट करके बताओ कि आप क्या आपने इस पे अप्लाई किया है या फिर आप ऑलरेडी यहाँ पे काम कर रहे हो या फिर आपके पास कोई और भी डाउट है, तो मैं उसको आंसर करने का ज़रूर जो है आ, आ, कोशिश करूँगा। दोस्तों आप लोग को अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर मार देना। पहली बार आ रहे हो चैनल में मेक श्योर नीचे जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन है उसको ज़रूर दबा देना, बगल में नोटिफिकेशन वाला उसको भी ऑन कर देना, क्योंकि ऐसी डेली जॉब अपडेट्स और आपके लिए यूजफुल कंटेंट मैं आप लोग की लाते रहता हूँ। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक thank you, good bye and take care.